जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्रीमद्भागवत महापुराण की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं श्रीमद्भागवत महापुराण के दसवें स्कंध के सैंतालीसवें अध्याय की परम पावन कथा। इस अध्याय का नाम है उद्धव गोपी संवाद। बोल श्री राधा कृष्ण भगवान की जय, बोल श्रीमद्भागवत महापुराण की जय। उद्धव गोपी संवाद श्रीमद्भागवत महापुराण का एक ऐसा विशेष प्रसंग है कि जिसमें गोपियों के श्री कृष्ण जी के प्रति प्रेम भावना का पूरा पता चलता है। उद्धव जी महाराज गोपियों को ज्ञान सिखलाने के लिए ब्रज में जाते हैं, लेकिन गोपियां उनको प्रेम की वो शिक्षा देती हैं कि जिससे उद्धव का ज्ञान का सारा अभिमान नष्ट हो जाता है। उसी के बारे में ये सारी कथा है। तो उद्धव गोपी संवाद का पहला भाग हम आपको यहाँ पर सुनाने जा रहे हैं। श्री शुकदेव जी महाराज राजा परीक्षित से कहने लगे हैं कि हे राजा परीक्षित, श्री मथुरानाथ जी ने गोपियों को ज्ञान सिखाने के लिए उद्धव को नंद गांव भेजा है। वह कथा अब हम आपको सुनाने जा रहे हैं। श्री मुरली मनोहर जब कभी-कभी राधा रानी आदि की प्रीति की बातें याद करते थे तो उनके सखा उद्धव अपने ज्ञान के अभिमान में उनकी हंसी उड़ाया करते थे। अतः एक दिन श्री मुरली मनोहर ने बलराम जी से ये कहा कि हे भैया, हमने अपने कथना अनुसार किसी को ब्रज में नहीं भेजा है। वहाँ के सब लोग अत्यंत चिंतित हो रहे होंगे, अतः किसी को भेजकर उन्हें धैर्य बंधाना चाहिए। ये कहकर श्री कृष्ण ने आज सोचा है कि उद्धव को अपने ज्ञान का बड़ा अभिमान है, अतः गोपियों को ज्ञान का उपदेश करने के लिए उसे ही वहां पर भेजना चाहिए। ऐसा निश्चय करके उन्होंने उद्धव को अपने पास बुलाकर इस प्रकार कहा है कि हे मित्र, नंद यशोदा और राधा रानी आदि ब्रज के सभी गोपी ग्वाल इस समय मेरे विरह में बड़े दुखी हो रहे हैं। मैंने उन्हें ये वचन देकर विदा किया था कि मैं फिर से लौटकर तुम्हारे पास आऊंगा, सो इसी आशा में वो अपने प्राणों को रोके हुए मेरी प्रतीक्षा कर रहे हैं। हे मित्र, उनके अटूट प्रेम के वश में हुआ मेरा भी मन बहुत व्याकुल रहता है, अतः मैं तुम्हें ज्ञानी तथा अपना परम प्रिय मित्र जानकर नंद गांव को भेजना चाहता हूँ। तुम वहां जाकर नंद, यशोदा तथा गोपियों को ऐसा ज्ञान का उपदेश दो कि जिससे उन्हें मेरे वियोग का दुख कम हो जाए। लौटते समय रोहिणी माता को भी अपने साथ लेते आना। आज श्री कृष्ण जी के मुख से इन वचनों को सुनकर उद्धव जी महाराज कहने लगे हैं, हे प्रभु, मनुष्य को संसारी प्रेम को स्वप्नवत तथा मिथ्या समझकर केवल परब्रह्म प्रभु का ही ध्यान करना चाहिए। मैं आपकी आज्ञा के अनुसार ब्रज में जाकर उन अनपढ़ गोपियों को निर्गुण ब्रह्म की उपासना का तत्व समझाऊंगा। आज उद्धव ने गोपियों को अनपढ़ कहा है। ये सुनकर ठाकुर जी के मन में आज कुछ क्रोध तो हुआ है, लेकिन आज भगवान ने सोच लिया है कि जिन उद्धव ने गोपियों को अनपढ़ कहा है उन उद्धव को प्रेम की शिक्षा अब देनी ही चाहिए। अब इनके ज्ञान के अभिमान को तोड़ना ही जरूर चाहिए। सो ऐसा विचार करके आज श्री कृष्ण जी ने फिर से उद्धव से कहा है, हे उद्धव, गोपियां मेरे विरह में अत्यंत व्याकुल रहती हैं। सो तुम ऐसा ज्ञान उपदेश करना कि वे मेरे प्रति संसारी रूप से स्मरण करना छोड़कर ईश्वर भाव से मेरा स्मरण किया करें। तुम नंद यशोदा को ये समझाना कि वे मुझे पुत्र भाव को भुलाकर परमेश्वर भाव से जाने। उद्धव ने उत्तर दिया कि हे प्रभु, बड़ी अच्छी बात है, मैं आपकी कथना अनुसार नंद गांव जाकर उन्हें यही समझाऊंगा। तब श्री श्याम सुंदर भगवान जी ने उद्धव को श्री नंद यशोदा तथा राधा आदि सभी गोपी ग्वालों को एक ऐसा पत्र लिखकर दिया है कि जिसमें सभी छोटे बड़ों को दंडवत आशीष लिखकर गोपियों को ज्ञान का उपदेश किया गया था। श्री श्याम सुंदर ने उद्धव से ये कहा कि तुम इस पत्र को पढ़कर सब लोगों को सुना देना और उन्हें धीरज बंधाकर शीघ्र ही लौट आना। इतना कहकर श्री श्याम सुंदर भगवान ने उद्धव को अपने वस्त्र आभूषण पहनाए और रथ में बैठाकर विदा करते हुए आंखों से आंसू भरकर कहा है कि हे उद्धव, यशोदा मैया से मेरा यह संदेश कह देना कि वे अच्छी तरह से रहें। कुछ दिनों में हम दोनों भाई उनके पास अवश्य आएंगे। जिस दिन से उनसे मैं विदा हुआ हूँ उस दिन से मुझे कन्हैया कहकर कोई नहीं पुकारता है। उस दिन से मेरी भूख मिट सी गई है। अब तो यहाँ रहकर मुझे प्रतिक्षण उनकी याद आती है। जिस दिन से दही माखन छूटा है उस दिन से मुझे भोजन अच्छा नहीं लगता है। हे उद्धव, तुम मेरी यशोदा मैया से ये कह देना कि तुम्हारी याद मुझे एक क्षण को भी नहीं भूलती है। आज बलदेव जी भी रोते हुए कहने लगे हैं, हे उद्धव, तुम मेरी ओर से नंद यशोदा से हाथ जोड़कर ये कह देना कि हम दोनों भाई शीघ्र ही आकर उनसे भेंट करेंगे। वे हमें अपना पुत्र जानकर कभी नहीं भूलें। आज श्री कृष्ण और बलराम जी की आंखों में प्रेम के आंसू हैं। आज नंद बाबा, यशोदा मैया और साथ में राधा रानी आदि सभी ब्रज के गोपी ग्वालों को याद करके आज श्री श्याम सुंदर भगवान और बलराम जी की आंखों में आंसू झरझर बह रहे हैं। उद्धव को ज्ञान का उपदेश देने के लिए आज ब्रज को भगवान जी भेज रहे हैं। इतनी कथा सुनाकर श्री शुकदेव जी महाराज कहने लगे हैं, हे राजा परीक्षित, उधर जब वसुदेव जी को यह ज्ञात हुआ कि उद्धव नंद गांव जा रहे हैं, तब उन्होंने नंद जी तथा यशोदा जी के लिए बहुत से उपहार लेकर एक पत्र दिया कि तुमने हमारे पुत्रों का जो पालन किया है उसका ऋण हम अनेक जन्म लेकर भी कभी नहीं चुका सकेंगे। तुम श्री कृष्ण बलराम को यहाँ आकर देख जाया करो। जिस समय उद्धव जी नंद गांव को चलने लगे उस समय ब्रज की गोपियों को यह प्रतीत होने लगा कि आज कोई श्री श्याम सुंदर का संदेशा लेकर जरूर आएगा अथवा वे स्वयं ही आएंगे। एक गोपी ने अपने आंगन में कौवे को बोलते हुए देखकर कहा है, अरे काग, मैं तुझे दूध भात खिलाऊंगी यदि श्री मनमोहन प्यारे यहाँ आकर हमें दर्शन दे देंगे। दूसरी गोपी आज कहने लगी है कि हे सखी, आज बाईं आंख फड़कने के कारण मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि श्री श्याम सुंदर यहाँ जरूर आ रहे हैं। आज उनके चंद्रमुख का दर्शन पाकर हम तुम अपने नेत्रों को शीतल करेंगी। इतनी कथा सुनाकर श्री शुकदेव जी महाराज आगे की कथा का वर्णन करते हुए कहने लगे हैं कि हे राजा परीक्षित, उस दिन संध्या समय जब उद्धव नंद गांव में पहुंचे तो उन्होंने ये देखा है कि सघन वृक्षों पर अनेक प्रकार के पक्षी बैठे हुए मधुर बोलियां बोल रहे हैं तथा चारों ओर गायें घूम रही हैं। यहाँ की इस सुंदर शोभा को देखकर आज उद्धव का चित्त प्रसन्न हो गया है। उस वन को उद्धव ने श्री श्याम सुंदर जी का लीला स्थल जानकर दंडवत प्रणाम किया है। प्रेम हो तो ऐसा हो कि जहाँ पर ठाकुर जी ने लीलाएं की हैं उस स्थान पर उद्धव जी साष्टांग प्रणाम करते हैं, दंडवत प्रणाम करते हैं। इसी को प्रेम कहा जाता है। आजकल के इस कलयुग में लोग भगवान को माथा तो टेकते हैं, भगवान के मंदिर में जाकर माथा तो टेकते हैं, लेकिन कुछ लोग हाथ भी पूरी तरह से नहीं जोड़ते। कुछ लोग एक हाथ से ही प्रणाम कर देते हैं, नीचे साष्टांग प्रणाम करने की तो बात ही दूर है।
ये बात सही है कि आज भी कुछ लोग साष्टांग प्रणाम करते हैं, भगवान के मंदिर में साष्टांग दंडवत प्रणाम करते हैं, लेकिन अधिकांश लोग आज दोनों हाथ भी ठीक से जोड़कर भगवान को प्रणाम नहीं करते। लेकिन आज की इस कथा में उद्धव जी स्पष्ट बता रहे हैं कि भगवान से कैसा प्रेम होना चाहिए। श्री कृष्ण भगवान जी ने जहां पर सुंदर लीलाएं की हैं, उस स्थान पर ब्रज की उस पावन भूमि पर आज उद्धव जी महाराज साष्टांग लेटकर दंडवत प्रणाम कर रहे हैं। यही प्रेम की पराकाष्ठा है कि भगवान से प्रेम हो तो ऐसा हो। सच बात है कि उद्धव जी को भगवान से अत्यधिक प्रेम था, लेकिन जो थोड़ा बहुत उनके अंदर ज्ञान था वो ज्ञान बाहर ज्यादा छलक रहा था। उस ज्ञान के अभिमान में वो गोपियों को अनपढ़ कह बैठे थे, गोपियों को साधारण स्त्रियां समझते थे, गोपियों को अज्ञानी समझते थे। और ठाकुर जी को उद्धव के मन के इस भाव का पता था। भगवान तो सब कुछ जानने वाले हैं। भगवान को ये मालूम था कि उद्धव को अपने ज्ञान का अभिमान बहुत अधिक हो गया है। प्रेम तो उद्धव जी में है, लेकिन ज्ञान के कारण वो मेरी ओर पूरी तरह से नहीं चल पा रहे हैं, क्योंकि भगवान को वही प्यारा लगता है जिसके अंदर अभिमान का एक अंश भी नहीं रहे। आज उद्धव को प्रेम की शिक्षा देने के लिए भगवान ने ब्रज की पावन भूमि में भेजा है। ब्रज की पावन भूमि में उद्धव जी साष्टांग लौटकर प्रणाम कर रहे हैं, दंडवत प्रणाम कर रहे हैं। तो यहीं पर श्रीमद्भागवत महापुराण की आज की इस कथा का विश्राम होता है। इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की श्रीमद्भागवत महापुराण की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्रीमद्भागवत महापुराण की, जय श्री शुकदेव जी महाराज की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।